जय माता दी बंधुओं, कैसे हैं आप लोग? एक बार फिर से आपका बहुत स्वागत है सिंह राशि के इस खास वीडियो में, जो कि बनाया गया है बहुत मेहनत, रिसर्च और ज्योतिष शास्त्र के महान ग्रंथों से निकालकर। बंधुओं, आज की इस वीडियो में शुरुआत में आपसे एक निवेदन करना चाहता हूं। आप में से कई सारे लोग वीडियो को बीच में से छोड़ देते हैं, वो सिर्फ दो मिनट, पाँच मिनट, सात मिनट या फिर आठ मिनट ही देखते हैं। बंधुओं, ऐसा करना बहुत गलत होता है, क्योंकि कई बार हम आपको बहुत सारी बातें वीडियो के बीच में या फिर वीडियो के आखिर में बताते हैं और जो नॉलेज आपको मिलता है, जो जानकारी आपको मिलती है, वो आधी अधूरी होती है और आधी अधूरी जानकारी कोई काम की नहीं होती। उससे आपके पास गलत इन्फॉर्मेशन पहुंचती है, ज्योतिष के बारे में एक निगेटिव इमेज आपके दिमाग में बनती है। इसलिए आपसे विनम्र अनुरोध है कि वीडियो को आप आखिरी तक और पूरा ज़रूर देखें। अगर आपके पास अभी टाइम नहीं है तो वीडियो को ना देखें। वीडियो को जब भी आपके पास टाइम हो आप तभी पूरा देखें, या फिर अगर आप वीडियो को अभी देखते हैं तो अपने दूसरे काम दस या बारह मिनट के लिए स्टॉप कर दें। तो बंधुओं, अब शुरू करते हैं हम हमारा आज का सिंह राशि का वीडियो, जिसमें हम आपको सब कुछ बताएंगे आपके बारे में। बंधुओं, सिंह, जैसा कि नाम से ही आभास होता है, इस राशि के जातक शेर के समान साहसी, निडर, मजबूत, आत्मविश्वास से भरे होते हैं। आप लोग जहां भी रहते हैं वहां अपनी एक विशिष्ट छाप जरूर छोड़ते हैं। आप लोग एकदम मुंहफट होते हैं, जो महसूस करते हैं बिना किसी हिचक के सामने वाले को कह देते हैं। आपके व्यक्तित्व में एक असीम उत्साह झलकता है। आप हमेशा ऊर्जावान रहते हैं। आप लोग बहुत स्वाभिमानी होते हैं। आपके चेहरे पर गौरवमय तेज झलकता है। आपके स्वामी सूर्य हैं, जिसके कारण आप लोग सामान्यतः तेजस्वी और पराक्रमी होते हैं। आपके मुखर होने की वजह से कई बार आपके करीबी भी अपमानित महसूस करते हैं, लेकिन उन्हें मनाने का सामर्थ्य भी आपके अंदर होता है। रचनात्मकता, आदर्शवाद, नेतृत्व की क्षमता आपके अंदर स्वाभाविक रूप से विकसित होती है। आप अपनी असफलताओं से भी सीखते हैं और पुनः एक नई ऊर्जा के साथ लक्ष्य को हासिल करने के लिए प्रयासरत हो जाते हैं। सामाजिक दृष्टि से सिंह राशि वालों का व्यक्तित्व काफी संगठित होता है, जिससे इनकी सामाजिक प्रतिष्ठा सम्मानजनक होती है। सिंह राशि के जातक भरोसेमंद और वफादार मित्र होते हैं। आप लोग दूसरे की मदद करने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। करीबियों को खुश रखने के लिए कड़ी मेहनत से पीछे नहीं हटते, भले ही इसमें बहुत समय और ऊर्जा खर्च हो। जातक मजबूत, विश्वसनीय, विनम्र और शालीन होते हैं।
सिंह राशि वालों को किसी भी समारोह या आयोजन की मेजबानी करने में आनंद प्राप्त होता है। सामाजिक होने के नाते सिंह जातक शायद ही कभी अकेला होता है। अक्सर इनके इर्द गिर्द कोई ना कोई होता ही है। वार्तालाप इनका दूसरा स्वरूप है। आप लोग अधिक बात नहीं करते, लेकिन तर्कपूर्ण और मुद्दे की बातों में जरूर रुचि लेते हैं। सिंह अपनी उच्च ऊर्जा, गरिमा की मजबूत भावना और व्यक्तिगत मूल्यों के प्रति प्रतिबद्धता के साथ तालमेल रखने के लिए उनकी क्षमता के आधार पर अपने करीबी मित्रों को चुनता है। जब बात परिवार की आती है तो सिंह राशि के जातक उनकी रक्षा के लिए कुछ भी करने को तैयार रहते हैं। परिवार का साथ आप लोग कभी नहीं छोड़ते। अच्छे और बुरे समय में अपने परिवार के साथ आप लोग खड़े रहते हैं। कार्यस्थल पर आपका प्रदर्शन काफी बेहतर रहता है। सिंह में जन्मे जातकों के लिए अभिनय और मनोरंजन जैसी कलात्मक प्रतिभा की अभिव्यक्त करने की अनुमति देने वाले कार्य उत्तम होते हैं। प्रबंधन, शिक्षा और राजनीति जैसे व्यवसाय में आप लोग पूरी तरह से कामयाब होते हैं। ऐसा कुछ भी जो आपको एक नेतृत्व की स्थिति में डाले, ये स्वाभाविक रूप से सिंह राशि के जातकों को अच्छी लगती है। नेतृत्व की आप में अपार क्षमता होती है। आप लोग अपना एक समूह और संगठन बना सकते हैं और उसके नेता की भूमिका निभाते हैं। आपके दबंग अंदाज से कार्यस्थल पर आप अपने प्रतिद्वंदी भी पैदा कर लेते हैं। सिंह राशि के जातक चीज़ों को अच्छे से मैनेज करना जानते हैं, इसलिए इन्हें कार्यस्थल पर ज़्यादा परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ता। किसी के अधीन होकर काम करना आपको बहुत कम रास आता है। अपने अंदाज से काम करने की छूट मिलने पर आप अपना बेहतरीन प्रदर्शन करके दिखाते हैं। अपने प्रदर्शन से उच्च पदों पर आप आसीन होते हैं। वहीं रोमांटिक जीवन की नज़र डालें तो आपका सौंदर्य बोध गजब का होता है। आप लोग साहसिक, मज़ेदार और बहुत ऊर्जावान हो सकते हैं। आप लोगों के लिए कई चीज़ों के बीच स्पष्ट रूप से सीमाएं तय होती हैं। आप अपने साथी का चयन सोच समझकर करते हैं। सिंह राशि में पैदा हुए लोग ऐसा साथी चाहते हैं जो स्वाभिमानी और निर्भीक हो। आप लोग मज़ेदार, वफादार और अपने सहयोगियों के प्रति बहुत उदार होते हैं। सुविधा संपन्न, मुक्त विचारों वाले, प्रसिद्ध और दिखने में सुंदर व्यक्ति आपकी पहली पसंद होते हैं। आप लोग बहुत अच्छे प्रेमी होते हैं और अपने प्यार को पाने के लिए किसी से भी टकराने की हिम्मत रखते हैं। आपके प्यार करने का तरीका भी अद्भुत होता है। हालांकि कई बार आपके प्यार करने का तरीका काफ़ी डोमिनेटिंग हो जाता है, जिससे आपका साथी काफ़ी असहज भी महसूस कर सकता है। बाहर से मजबूत और कठोर दिखने वाले इस राशि के जातक अंदर से बहुत विनम्र और उदार होते हैं।
सिंह राशि के जातकों को सुनहरा, नारंगी, सफेद और लाल रंग के वस्त्र धारण करना चाहिए या इन रंगों के रुमाल अपने साथ रखना चाहिए। ये रंग आपके लिए बहुत शुभ हैं। इसके अलावा रविवार का दिन आपके लिए बहुत लाभकारी होता है। आपको बताते हैं सिंह राशि के किशोर या फिर नवयुवकों, नवयुवतियों के बारे में। सिंह राशि के नवयुवक को पीछे छोड़ पाना किसी के लिए संभव नहीं होता। आप लोग बहुत बड़े खिलाड़ी होते हैं, जन्म से ही लीडर होते हैं और आप हमेशा ही अपने ग्रुप में सबसे आगे रहते हैं। आप लोग अपने नियम खुद बनाते हैं और उनके अनुसार तब तक चलते हैं जब तक कि आप लोग खुद ही बोर ना हो जाएं और उसके बाद आप लोग कोई नया खेल चुन लेते हैं। स्कूल में भी हर काम में आप सबसे आगे रहते हैं। आप लोग बड़े होकर कलाकार या फिर राजनेता बन सकते हैं। हमेशा लोगों की नज़र में रहने की आपकी आदत आपको हमेशा आकर्षण का केंद्र बनाए रखती है और आपको भी यही अच्छा लगता है। सिंह राशि की लड़कियां हमेशा सुंदर ही दिखना पसंद करती हैं। इनमें ठीक से तैयार होने और कपड़े पहनने की बहुत अच्छी समझ होती है और इसी के अनुसार आप हमेशा कपड़े पहनती हैं। आपका खुलापन हमेशा आपको दिखावा करने के लिए प्रेरित करता रहता है। अपनी रचनात्मकता के कारण आप अच्छी फिल्म कलाकार भी बन सकती हैं। आपको एक्टिंग के साथ साथ टेनिस, घुड़सवारी और सेलिंग का भी शौक होता है। आप बहुत अच्छी सामाजिक होती हैं और हमेशा समूह में रहना पसंद करती हैं। आप जन्म से ही लीडर होती हैं। आपके सपने बड़े और लक्ष्य बहुत ऊंचे होते हैं। आपके आसपास समय की कमी रहती है, लेकिन फिर भी आपको जगह जगह पर घूमना पसंद होता है। आपको बताते हैं सिंह राशि के व्यवसाय के बारे में। आप लोग लगभग सभी तरह के व्यवसाय में सफल होते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि जातक आंख बंद करके किसी भी व्यापार में हाथ डाल दे। व्यापार कुशल व्यवहार और अच्छी रणनीति पर आप लोग चलते हैं। सिंह राशि के जातक एक कुशल रणनीतिकार माने जाते हैं। ऐसे में जातक यदि राजनीति के क्षेत्र में कार्य करें तो आप अधिक सफल हो सकते हैं। अगर आप लोग राजनीतिक दल के लिए रणनीति तैयार कर धन कमाएं तो इसमें आश्चर्य की बात नहीं। सिंह राशि व्यवसायी बड़े ही सामाजिक होते हैं, जिसका लाभ आपको मिलता है। सामाजिक होने से आपके मित्रों की संख्या अधिक होती है, परंतु जातक ऐसे व्यक्तियों को अपनी मित्र सूची में शामिल करते हैं जो किसी न किसी तरह इनके काम आ सकें। आप लोग जिस उद्देश्य से लोगों से दोस्ती करते हैं उसे पूरा भी करते हैं। आप लोग मित्रों के व्यवसाय में सहयोग करते हैं और उचित सलाह देते हैं।
ये सलाह भी सिंह जातकों को बड़ी मुश्किल में फंसने से बचाती है। सिंह राशि के जातकों के लिए व्यवसाय की बात करें तो इनके लिए एडवाइज़र एजेंसी चलाना उचित होता है। ऐसा इसलिए क्योंकि आप लोग एक अच्छे रणनीतिकार होते हैं और विवेकवान होते हैं। इस राशि के लोग ज्योतिष के क्षेत्र में भी कार्य कर सकते हैं। सिंह राशि का जातक इंजीनियर भी बन सकता है। चिकित्सा के संबंध में अगर आप कोई व्यवसाय करना चाहें तो कर सकते हैं और इसमें आपको सफल होने की संभावना अधिक होती है। आप लोग तेज और पराक्रमी होने के साथ नेतृत्व का गुण होने से आप लोग सेना में कार्य करके विशिष्ट पद की प्राप्ति कर सकते हैं। आप लोग अच्छे मैनेजर होते हैं। कुल मिलाकर आपके लिए व्यवसाय करना अनुकूल होता है। इसके अतिरिक्त कॉमर्स, अकाउंट, कानून के क्षेत्र में भी आप लोग एक सफल करियर बना सकते हैं। कुछ अवगुण भी आप में होते हैं। आप लोग विलासितापूर्ण जीवन जीने में धन का व्यय करते हैं। आपको ऐसी चीज़ों से बचकर रहना चाहिए। आप लोग प्रभावशाली होते हैं और करीब-करीब सभी व्यापार में सफल होते हैं, लेकिन ज़्यादातर लोग पैसे के लेन देन में फंस जाते हैं और फंसा हुआ धन जातकों को मिलेगा या नहीं, यह आपके भाग्य पर ही निर्भर करता है। इसके लिए आपको आदित्य हृदय स्त्रोत का पाठ करना चाहिए और लाल वस्त्र पहनना चाहिए, जिससे आपको लाभ होगा और भाग्य आपका साथ देगा। तो बंधुओं, बहुत बहुत धन्यवाद, स्वागत, वंदन, अभिनंदन आपका कि आपने इस वीडियो को पूरा देखा। बहुत धन्यवाद। कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि कितने प्रतिशत बातें आपके जीवन से मिलती हैं, मैच करती हैं, मेल करती हैं। बहुत धन्यवाद। जय माता दी, जय श्री कृष्णा, जय श्री राम, राधे राधे।